ब्रम्हांड अगर हम ब्रम्हांड को सरल भाषा में समझना चाहते हैं तो ब्रम्हांड वो है जिसमें संपूर्ण स्रिष्टी विद्धिवान है जैसे ग्रह, उपग्रह, तारे, इत्यादी इनी ग्रहों में स्थित है हमारी पृतिवी पृतिवी एक मात्र ऐसा ग्रह है जिसमें जीवन उपस्ति थे हमारे पृतिवी की आयू लगबख साड़े चार बिलियन वर्ष है जहां कई सब्व्यतों का विकास और अंत अपने क्रमा अनुसार होता रहा है हमारी पृतिवी न सिर्फ मानव अपितू अर्बो लाखो प्रजाती के जीव जन्तू और वनस्पतियों का घर भी है आज से लगबख 65 मिलियन वर्ष पूल मानव सभ्यता के साक्ष मिलने शुरू होए थे जहां पृतिवी पर जीवन का कालचक्र जन्म और मृत्यों के बीच हमेशा गतिमान है इतिहास गवा है जो जीवित है वो एक दिन मृत्यों को अवश्य प्राप्त होगा जन्म और मरण के बीच हम अपनी जिन्दगी को जीते हैं जिन्दगी के इस सफर में हमें कई चीजों की अवशक्ता पढ़ती है लेकिन कमाल की बात ये है दोस्तों जो सबसे ज़्यादा जरूरी है वो हमें इश्वर से मुफ्त मिली है जी हाँ हम बात करें हैं वायू जल और हमारा श्रीर हम कदापी इन तत्वों को तब तक जरूरी नहीं समझते चब तक हम विनाश के तरफ न पहुचे वहीं भौतिक सुखों को पाने की लाल सा सदेव गतिशीन है जहां एक इच्छा के पूर्ण होते ही दूसरी इच्छा उसकी जगा ले लेती है इन भौतिक सुखों की पूर्टियों के बीच हमारा जीवन बस अपनी इच्छाव से ही लड़ता रहता है लेकिन इश्वर द्वारा मुफ्त दिये गए तीनों तत्वों को हम कदापी गंबिता से नहीं लेते और शायद यही कारण है कि सब कुछ होते हुए भी हम सुकून से नहीं जी सकते और वक्त बेवक्त दोस्तिती कर बैठते हैं गंबीर रोगों से या ला इलाज बिमारियों से जो ना सिर्फ हमें बेबस और असहाय करती है बलकि दर्ब, कष्ट, धनहानी और अंत में एक दिन अपनों से हमेशा के लिए दूर कर देती है दोस्तों हमें ये जानना जरूरी है कि हमारा मानव शरीर 75 प्रतिशन जल का बना है शरीर का हरंग हमसे स्वक्ष जल की काम ना करता है हमारा शरीर हमसे कहता है तुम मुझे स्वक्ष जल दो, मैं तुम्हें दिरगाईयू रखोंगा हमें सब कुछ बैतर चाहिए लेकिन जो सबसे जरूरी है वो है जल और जल हमें कैसा भी चल जाता है इस प्रिथीवी पर हमें कई तरीकों से जल मिलते हैं जिन में से कुछ मुर्ख बनाने वाले होते हैं तो कुछ बहुत अच्छे लेकिन काफी महंगे होते हैं कुछ का होना कुछ फाइदा अपनों को नहीं देता लेकिन किसी की जेब जरूर भर देता है जल की शुरेनी में सर्वश्रिस्ट जल होता है एलकलाइन आइनाइस्ट जल जिससे हमारे शरीर को अत्याधिक लाब मिलता है लेकिन आज बाहर की कुछ बड़ी कंपनिया हैं इसका वेवसाई कर रही है कुछ बहतेरीन हैं लेकिन आम भारतियों के जेव को भाती नहीं है तो कुछ जेव पे असरदार होती है लेकिन शरीर पे बेअसर होती है इनहीं बीच के जरूरतों को ध्यान में रखकर एक दशक से जादा का तचुर्बा लेकर बड़ी-बड़ी सरकारी विभागों को अपना लुहा मनवा कर हर भारतियों के जेव का ख्याल रखकर अपने भाई बहनों की जीवी का और स्वास्त शरीर का आधार मान कर एक भारतिय द्वारा निर्मित एक भारतिय द्वारा प्रचाजी अंगिनत खूबिया होती है जिसमें सबसे पहले आपको जानकर खुशी होगी ये हमारे बॉडी को इम्मीनिटी बूस्ट अब देता है साथ ही हमारे शरीर को हाइड्रेट करता है और कई लाभों से परिपूर्ण भी रखता है ये हमें डी हाइड्रेशन की समस्या से दूर कर करता है हमारे शरीर में मौझूदा एसिटिक टॉक्सिंस को बेसर करता है इस पानी में आविशक मिनेरल्स और एक्टिव हाइड्रोजन की प्राधनता होती है आज जहां संपुर्ण विश्यो करोना वाइरस से परिशान उसके अंत के लिए एक औशदिय समधान खोजने में संघश कर रही है वहीं दूसरी और सभी को ये हिदायत दी जा रही है कि इम्मुनिटी बूस्ट अब रखे वाइरस बेसर होगा और अलकलाइन वाटर इसमें सबसे एहम किरदार निभाती है अलकलाइन वाटर से शरीर हाइड्रेटेड रहता है जिससे शरीर में फूर्ती बनी रहती है रक्त की गुणवत्ता को बहतर करती है जिससे महत्पपूर्ण अंगो को अत्याधिक ऑक्षिजन मिलती रहती है फ्री रेडिकल्स को दूर करता है जिससे उम्र बरने की प्रक्रिया धीमी पड़ जाती है एलकलाइन वाटर में मौजूदा मिनरल्स जसमें कैल CDD cells को भी Neomates तेमाल से हम बचा सकते हैं जिससे cancer बिमारीों को बढ़ने से रोका जासकता है अंतता जैसे oxygen बमादस रेक्टनेकी झ는데요 जरूरी है वैसे ही alkaline water हमारे शौश्च श्रीर के लिये जरूरी है आईए जानते हैं इसके कुछ प्रमुक घटक जो इससे बहतर बनाती है पहले एंटी ओक्सिडेंट Be Pure Alkaline Water हमारे शरीर को सरवादिक एंटी ओक्सिडेंट प्रदान करती है जिससे ORP लेवल माइनस 500 तक होता है जो हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती है दूसरा एलकलाइन आजेशन Be Pure Alkaline Water में हम अपने जरूरत की आधार पर 2.5 pH strongest acidic waters लेकर पैजल सीमा 7.5 pH से 10.5 pH तक प्राप्ट कर सकते हैं साथ ही strongest alkaline water 12.5 तक को हम प्राप्ट कर सकते हैं तीसरा है माइक्रो क्लस्टरिंग मातर साथ से आठ माइक्रो क्लस्टर वाला ये पानी आसानी से हमारे शरी को हाइडरेट कर सकता है साथ ही हमारे ओर्गेंज को अत्यादिक ऑक्सीजिन प्रदान कर सकता है आईए जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण तक थे हमारे Be Pure Alkaline Ionizer के बारे में हमारा पहला मशीन Be Pure Prime BS7 है जिसमें साथ प्लेट्स है हमारी प्राइम मशीन आपको तीन Alkaline Water और उसी क्रमाक में तीन Acidic Water डिस्पेंस करती है एक घंटे में 30 लिटर Alkaline पैजल और 30 लिटर Acidic जल का प्रवाह करती है हमारे मशीन हर इस्तेमाल के बाद Auto Clean कर खुद को अपडेट कर लेती है हमारे मशीन में Titanium Plates जिनके उपर से Platinum की Coating की जाती है जो एक श्वक्ष जल का विश्वास देता है दोस्तों हमारे आइनाइजर की वारंटी लगबग 5 साल है प्लेटों की वारंटी लगबग 25 वर्ष है साथ ही Electrical Fittings की वारंटी एक साल है हमारे Prime BS7 का वजन लगबग 8 किलोग्राम है और सबसे महतोपूर्ण बाद यह एक भारतिय मशीन है जो एक भारतिय द्वारा निर्मित, एक भारतिय द्वारा उन्नत सबी भारतिय भाई बहनों के लिए है हमारी दूसरी मशीन है Nebula 5G जिसमें 12 प्लेट्स मौजूद है जो आपको विश्व के सबसे अत्यादिक अलकलाइन और सरवादिक एसिडिक जल का संचार देगी जो एक अंतराश्च्य लेवल की उन्नत मशीन होगी सो दोस्तों देर ना करे आज ही स्वक्ष जल अवियान का हिस्सा बने इस मुहिम को सरवादिक भारतिय घरों तक पहुचाए क्योंकि ये क्रांती नहीं ये बी प्योर की अंग्राई है अब साफ जल पीने की बारी आम जनता की आई है आत्मनिर भर भारत गौरवान विर भारत जय हिन जय भारत